अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन आंसर करेंगे आप लोगों के चैप्टर नंबर 12 का, जिसका नाम है fahmidahaurmanjhlibetihamidahkiguftagu। ठीक है, और ये जो चैप्टर है ये एक नाविल है। नाविल किसे कहते हैं, जब ये मैं चैप्टर पढ़ा रही थी तभी बताई थी। ठीक है, अभी आप इस चैप्टर को पढ़ भी सकते हैं इसी चैनल के प्लेलिस्ट में urdudrakhsha 10 के नाम से प्लेलिस्ट से, वहाँ पर जाएंगे तो देखेंगे चैप्टर 12 जो है वो मेरे द्वारा ही पढ़ाया गया है। ठीक है, तो वहाँ से जाकर आप इस चैप्टर को समझ सकते हैं। ठीक है, और इस चैप्टर के राइटर यानी कि मुसन्निफ़ कौन है, डिप्टी najirahmad। ठीक है, तो इस चैप्टर का सिर्फ क्वेश्चन आंसर इस वीडियो में होगा। जितना भी क्वेश्चन आप लोगों के इस चैप्टर से रिलेटेड आप लोगों के बुक में दिया गया है उन सभी क्वेश्चन आंसर को हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो चलिए ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। चलिए, हाँ, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप लोगों का सवाल स्टार्ट होता है मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न से। तो जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि najirahmad के किसी दो नावल का नाम लिखिए। najirahmad के किसी दो नावल का नाम लिख देना है। देखिए यहाँ पर जवाब में दो नावल का नाम दे दिया है, पहला है तौबतुल नसूह, दूसरा है रुआए सादिक़ा। ठीक है, दूसरा सवाल है najirahmad कब और कहाँ पैदा हुए। यहाँ पर पूछ रहा है कि najirahmad कब यानी कि किस जगह पर और कहाँ यानी कि किस डे, मतलब कब यानी कि किस डेट को और कहाँ यानी कि किस जगह पर पैदा हुए। ठीक है, तो देखिए जवाब दिया है najirahmad ज़िला बिजनौर के कस्बा अफजलगढ़ में 1836 ईस्वी में पैदा हुए। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। देखिए तीसरा सवाल है fahmidahaurhamida नसूह की कौन थी। तो फहमीदा जो थी वो नसूह की बेगम थी, जबकि हमीदा नसूह की बेटी थी। ठीक है, चौथा सवाल है najirahmad ने किसकी तालीम और तरबियत के लिए नाविल लिखे। तो najirahmad ने नाविल अपनी साहबजादियों के तालीम और तरबियत के लिए लिखे। ठीक है, वो अपनी बेटियों के लिए लिखे। पांचवा सवाल है ज़ेर निसाब नाविल इक़्तिबास से दो किरदारों के नाम लिखिए। जो आप लोगों के बुक में नाविल दिया है fahmidahaurmanjhlibetihamidahkiguftagu, इसमें से दो कैरेक्टर, दो किरदार का नाम बता देना है। तो आप अपने हिसाब से नसू कोई भी लिख सकते हैं, हमीदा फहमीदा ये दोनों भी लिख सकते हैं और नसू भी लिख सकते हैं, क्योंकि नसू भी इस उस इक़्तिबास में वो नाविल में भी कैरेक्टर है ना, नसू नसू भी है, हमीदा ही है, फहमीदा भी है, यहाँ तक कि नसू का एक और बेटी है आलिया, उसका एक बेटा भी है। तो आप किसी भी कैरेक्टर का नाम ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप हमीदा और फहमीदा ही लिखेंगे, आप हमीदा और नसू भी लिख सकते हैं, फहमीदा और नसू भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर कैरेक्टर आप अपने हिसाब से कोई भी दो ठो कैरेक्टर का नाम लिख सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ से स्टार्ट होता है मुख्तसर सवालात। ठीक है, यानी कि अति लघु, सॉरी लघु उत्तरीय प्रश्न, जिसमें आप लोगों को 4-5 सेंटेंस में लिखना होता है। तो जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि najirahmad के बारे में 5 जुमले लिखिए। अब यहाँ पर आप लोगों को najirahmad के बारे में 5 सेंटेंस में लिखना है। ठीक है, तो चलिए जवाब देखते हैं। जवाब जो है वो यहाँ से स्टार्ट है। डिप्टी najirahmad को उर्दू नावल के बानियों में शुमार किया जाता है। आपकी पैदाइश बिजनौर ज़िला कस्बा अफजलगढ़ में 1836 ईस्वी में हुई। ठीक है, अब यहाँ पर डिप्टी najirahmad के बारे में लिखा गया है लंबा चौड़ा। ठीक है, उनके वालिद का नाम सादत अली था। najirahmad का ख़ानदानी ताल्लुक़ एक मशहूर बुज़ुर्ग अब्दुल गफ़ूर आज़मपुरी से था। अब्दुल गफ़ूर आज़मपुरी शाह अब्दुल गफ़ूर गंगोही के खलफा में से थे। ठीक है, najirahmad ने गाँव के मकतब में ही इब्तदाई तालीम हासिल की और आला तालीम के लिए दिल्ली चले गए।
तालीम से फ़राग़त के बाद कानपुर में डिप्टी नज़ीर डिप्टी इंस्पेक्टर के अहदे पर बहाल हुए और इसी वजह से इल्म अदब की दुनिया में डिप्टी najirahmad के नाम से मशहूर हो गए। ठीक है, जो najirahmad थे वो डिप्टी इंस्पेक्टर के पोस्ट पर भी वो बहाल हुए थे, इसी वजह से najirahmad को डिप्टी najirahmad भी कहा जाता है। ठीक है, चलिए दूसरा सवाल है कि फ़हमीदा के किरदार पर मुख्तसर रोशनी डालिए। अब यहाँ पर फ़हमीदा जो कि नसूह की क्या है, बीवी है, उसके कैरेक्टर पर, उसके किरदार पर आप लोगों को रोशनी डालना है कि वो किस तरह की किरदार है। ठीक है, तो देखिए जवाब यहाँ से स्टार्ट होता है। ज़ेर निसाब इक़्तिबास जो najirahmad के नाविल तौबतुल नसूह से माख़ूज़ है। ठीक है, najirahmad का नाविल है तौबतुल नसूह। ठीक है, और जो आप लोगों का ये जो चैप्टर है fahmidahaurmanjhlibetihamidahkiguftagu, ये जो चैप्टर है ये इसी तौबतुल नसूह का ही एक टुकड़ा है, एक इक़्तिबास है। ठीक है, इसी नाविल का वो टुकड़ा है। ठीक है, यही बताया गया है इस लाइन में। ठीक है, इसमें एक अहम किरदार फ़हमीदा का किरदार भी है। ठीक है, फ़हमीदा नसूह की बीवी है और अपने शौहर के इस्लाही जज्बे में मुआवन है। नसूह जब अपने गुनाहों से तौबा कर लेता है और घर वालों के इस्लाह का इरादा करता है तो सबसे पहले अपनी बीवी को ही एतमाद में लेता है। फ़हमीदा का अमाल भी गरचा तशबीह बख्श नहीं थे, लेकिन उसके अंदर इस्लाही, इस्लाही देखिए यहाँ से स्टार्ट है, इस्लाही जज्बे मौजूद थे, सिर्फ उनके अनासिर को तरबियत देने की ज़रूरत थी। चुनांचे नसूह ने जब फ़हमीदा से, फ़हमीदा से, फ़हमीदा से इस्लाही मौजू पर गुफ्तगू किया तो वह नसूह के तवान के लिए बखुशी तैयार हो गई और अम, अमली तौर पर घर के इस्लाही में नसूह का साथ देने लगी। अलगर्ज़ उस इक़्तिबास में फ़हमीदा एक मुस्बत किरदार है। ठीक है, यहाँ पर फ़हमीदा के किरदार के बारे में, उसके कैरेक्टर के बारे में लंबा चौड़ा लिख दिया गया है। ठीक है, अब देखिए आगे देखिए तीसरा सवाल है कि उर्दू के किसी पांच नाविल का नाम लिखना है। आप लोग को उर्दू के किसी पांच नावल का नाम बता देना है। तो देखिए यहाँ पर पांच नावल का नाम है। पहला है गौदान, मिरातुल उरूस, खुदा की बस्ती, दो गज़ ज़मीन, तौबतुल नसूह। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर, पांचों नावल का नाम हो गया। देखिए चार नंबर सवाल है कि सर सैयद की अनासिर खमसा की हैसियत से najirahmad की खिदमात पर रोशनी डालिए। ज़रा क्वेश्चन समझिए कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। जो सर सैयद है, सर सैयद अहमद ख़ां, जब वो तहरीक चला रहे थे, ठीक है, लोगों को अदब के लिए, अदब को सिखाने के लिए तहरीक चला रहे थे, जिसको बोला गया अदबी तहरीक। ठीक है, तो सर सैयद जब लोगों को अदब सिखाने के लिए, अदब देने के लिए तहरीक चला रहे थे ना, तो उस वक्त उनके जो लोग मतलब साथ दिए उनको क्या बोला गया, अनासिर खमसा बोला गया। ठीक है, तो उस साथ देने वालों में से najirahmad भी थे, जो सर सैयद अहमद को क्या दिए थे, साथ दिए थे, खिदमत किए थे najirahmad के साथ मिलकर। ठीक है, तो वही पूछ रहा है कि najirahmad की क्या, वो किस तरह की खिदमत की, उनकी खिदमात पर रोशनी डालना है najirahmad की अदबी तहरीक में। ठीक है, तो ये देखिए यहाँ से जवाब स्टार्ट है।
कि सर सैयद अहमद ख़ान ने उर्दू ज़ुबान व अदब की तरवीज़ व तरक्की के लिए जो अदबी तहरीक चलाई, उनमें सर सैयद की रफ़क़ाए कार ने भी अहम खिदमात अंजाम दिए। ठीक है, उन्हें हम अनासर खमसा कहते हैं। वही बात है, जो भी सर सैयद अहमद ख़ां की हेल्प किए, ठीक है, उनको क्या कहते हैं? अनासिर खमसा कहते हैं। उनमें सर सैयद, हाली, शिबली, डिप्टी najirahmad और मौलाना ज़काउल्लाह थे। ठीक है, इतने लोग थे जो सर सैयद को हेल्प किए थे अदबी खिदमात को, यानी कि अदब की तहरीक को चलाने में, अदब को बढ़ाने में। सर सैयद की कौन कौन हेल्प किए थे? हाली, शिबली, डिप्टी najirahmad और मौलाना ज़काउल्लाह। ठीक है, इनमें डिप्टी najirahmad की शख्सियत नहायत अहम थी, इस लिहाज से najirahmad की खिदमात काबिल तारीफ़ है। उन्होंने अपनी बेटियों की तालीम और तरबियत के लिए चंद इस्लाही किस्से या कहानियाँ लिखें, लेकिन किस्से कहानी की वही किताबें आगे चलकर उर्दू नावल की बुनियाद बन गई। ठीक है, जो najirahmad है वो अपनी बेटियों की तालीम और तरबियत के लिए कुछ किताबें लिखे, कहानियाँ लिखी कहानी का, और वही जो कहानी है वो आगे चल कर क्या हो गया, उर्दू नावल का रूप बन गया। ठीक है, उर्दू नावल में चेंज हो गया। ठीक है, अब देखिए पांचवा सवाल है, इस्लाही जज्बे पर पांच जुमले लिखिए। देखिए इस्लाही जज्बा उसे कहते हैं कि आपके अंदर वो जज्बा होना चाहिए कि आप अपनी गलती को सुधार सकें। जब आपको अपनी गलती का एहसास हो गया तो उसको सुधारने का जज्बा ही क्या कहलाता है, इस्लाही जज्बा। ठीक है, इस्लाही जज्बा, इस्लाही जज्बे का मतलब है किसी शख्स के अंदर इस्लाह का जज्बा होना। ठीक है, शा-, होना। शामिल निसाब इक़्तिबास के पस मंज़र में इस्लाही जज्बा से मुराद वह जज्बा है जो सर सैयद के दिल व दिमाग में मौजूद था। उसी जज्बे को रोब अमल लाने के लिए najirahmad ने अपने नावल तौबतुल नसूह में नसूह जैसे किरदार को पैदा किया और उसके ज़रिए घर के तमाम अफराद को इस्लाह की तरफ लाने की कोशिश की। najirahmad की यह कोशिश दरअसल बिलवास्ते तौर पर सर सैयद अहमद की इस्लाही तहरीक का ही हिस्सा था। सर सैयद ने इस तहरीक को अमली शक्ल देने के लिए अलीगढ़ में एम ए कॉलेज, एक मिनट, एम ए कॉलेज, अ, खोला और ज़िंदगी भर उसका, उस कार खैर में मसरूफ़ रहे। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। अब यहाँ से आप लोगों का स्टार्ट होता है तवील सवालात, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिसमें आप लोगों को लंबा चौड़ा आंसर लिखना होता है। तो देखिए इसमें जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि najirahmad के नावल निगारी का जायजा लीजिए। अब यहाँ पर आप लोगों को najirahmad किस तरह के नावल लिखा करते हैं, उनके नावल निगारी का ओवरव्यू करना है। ठीक है, तो लंबा चौड़ा najirahmad के नावल निगारी के बारे में लिखना पड़ेगा। देखिए यहाँ से जवाब स्टार्ट है। उर्दू नावल की इर्तिक़ाई तारीख़ में najirahmad के ख़दमात नाकाबिल फ़रामोश है, बल्कि डब-, डिप्टी najirahmad को उर्दू नावल की बानियों में शुमार किया जाता है। najirahmad के नावलों में भी बुनियादी तौर पर इस्लाही जज्बा ही कार फरमा है। चुनांचा उनके तकरीबन तमाम नावल इस्लाही नुक्ता नज़र के हामिल हैं। उनके नावलों का एक ख़ास तारीख़ी पस मंज़र है। डिप्टी najirahmad चूँकि सर सैयद की रफ़ीक़ कार की हैसियत से उनके अनासिर खमसा में शामिल थे, उस वक्त तक उर्दू नावल क़िस्सा कहानी तक महदूद था। उसने फ़न की हैसियत से इख्तियार नहीं किया था।
सॉरी इसने, ठीक है, इसने इसने फ़न की हैसियत से इख्तियार नहीं किया था, इसलिए najirahmad अपनी बच्चियों की तालीम और तरबियत के लिए अखलाकियात से मुताल्लिक़ चंद तवील इस्लाही कहानियाँ लिखी जो आगे चलकर उर्दू नावल की इर्तिक़ाई की पेश ख़ैमा साबित हुई। ठीक है, तो najirahmad जो है वो अपने बेटियों के लिए क्या किए, अपनी बच्चियों के लिए तालीम और तरबियत के लिए कहानियाँ लिखना स्टार्ट किए और वो जो कहानी थी वो आगे चलकर उर्दू नावल के उर्दू नावल में पेश खेमा साबित हो गई। ठीक है, और इसी वजह से जो है ना najirahmad को उर्दू का पहला नावल निगार कहा जाता है और उनका जो पहला नावल है najirahmad का वो है मिरातुल उरूस, जिसको प्रकाशित किया अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में। ठीक है, और जिसमें किरदार है असगरी और अकबरी। इस मिरातुल उरूस नाम के नावल में दो किरदार है, असगरी और अकबरी। ठीक है, और najirahmad का दूसरा नावल है बिनातुल नाश, ठीक है, जिसको प्रकाशित किया अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। तो यही लंबा चौड़ा लिखा गया है वो najirahmad के बारे में। ठीक है, आगे बढ़िए। ये आप लोग चाहे तो इतना लंबा लिख भी सकते हैं या फिर आप लोग काट छाट कर छोटा भी कर सकते हैं। ठीक है, अब मैं फटाफट आगे बढ़ती हूँ, दूसरा सवाल पढ़ती हूँ। उर्दू में नावल निगारी पर एक मजमून लिखिए। यहाँ पर आप लोगों को उर्दू में नावल निगारी यानी नावल राइटिंग पर एक ऐसे लिखना है, निबंध लिखना है कि किसे कहते हैं नावल निगारी, कैसे लिखा जाता है, उसका विकास कैसे हुआ। ठीक है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को नावल निगारी पर ही लिखना है। ठीक है, तो चलिए जवाब देखिए। उर्दू की नसरी रिवायतों में नावल एक अहम सिन्फ़ है। नावल के फ़न के ज़रिए इंसानी मुआशरे के माहौल और रोज़मर्रा की ज़िंदगी की अक्कासी होती है। उर्दू में नावल निगारी की रिवायत मगरबी अदबियात के दीन है। नावल के अज्ज़ाए तरकीबी में फ़नी एतबार से प्लॉट, किरदार, माहौल, जज्बात निगारी, मुकालमा, फ़लसफ़ा हयात और ज़ुबान व बयान वगैरह है। ठीक है, तो ये आप लोगों को उर्दू नावल निगारी में लंबा चौड़ा देखिए लिखा गया है। ठीक है, यूरोपीय इनकलाब में जब सनाती इनकलाब आया तो उसके बाद से ही वहाँ नावल निगारी के लिए इब्तदाई कोशिशें शुरू हो गई थी और कुछ ही दिनों में अंग्रेज़ी नावल निगारी की एक अच्छी खासी जमात तैयार हो गई। अंग्रेज़ी नावलों के असरात उर्दू में भी पढ़ने लगे पढ़ने लगे और डिप्टी najirahmad ने किस्सा कहानी की शक्ल में कई किताबें लिखी जिसने उर्दू में जिसने उर्दू में नावल निगारी के लिए बाज़ाब्ता ज़मीन तैयार कर दिया। उन कहानियों में मिरातुल उरूस के उन्वान से डिप्टी najirahmad की अखलाक़ी नौईयत की कहानी भी, जिसकी कई लिहाज से उर्दू का पहला नावल करार दिया गया। ठीक है, और डिप्टी najirahmad उर्दू के पहले नावल निगार करार पाए। najirahmad ने इस उसके अलावा पांच और नावल ठीक लिखें और उन तमाम नावलों की कहानी का एक ही मकसद बदहाल मुस्लिम कौम के इस्लाह करना और अमूमी तौर पर इस्लाह मुआशरे का फ़रीज़ा अंजाम देना था। ठीक है, तो जो है ना आप लोगों का नावल उसको उसको अंग्रेज़ी में भी, ठीक है, नावल लिखा लिखा जाता था पहले, फिर अंग्रेज़ी से वो उर्दू में लिखा जाने लगा धीरे धीरे और एक तरह से उर्दू को उर्दू नावल की शुरुआत करने में डिप्टी najirahmad का अहम योगदान है। उन्हीं से ही नावल निगारी की शुरुआत होती है, ठीक है। तो इतना लंबा चौड़ा है वो नावल निगारी पर लिखा गया है, ठीक है। तो आप लोग इसको छोटा कर कर भी लिख सकते हैं। चलिए इसका तीसरा सवाल देखते हैं। तीसरा सवाल है, ज़ेर निसाब इक़्तिबास का मरकज़ी ख़याल पेश कीजिए। जो आप लोगों के बुक में इक़्तिबास दिया गया है, जो टुकड़ा दिया गया है fahmidahaurmanjhlibetihamidahkiguftagu, ये चैप्टर जो है ये एक टुकड़ा है। किसका टुकड़ा है? तौबतुल नसूह नाविल का एक टुकड़ा है, एक अंग है, ठीक है। तो वही लिखा गया है, शामिल निसाब इक़्तिबास Nazir Ahmad के नाविल तौबतुल नसूह से लिया गया है। यानी कि जो आप लोगों के बुक में चैप्टर है ना, fahmidahaurmanjhlibetihamidahkiguftagu, वो जो चैप्टर है वो तौबतुल नसूह का ही एक अंग है, एक पार्ट है, ठीक है, जिसमें नसूह खुद इस कहानी का मरकज़ी किरदार है और पूरे ख़ानदान के मुखिया भी है, ठीक है। उन्होंने अपने पूरे ख़ानदान की इस्लाह का पुख्ता इरादा कर लिया। नसूह का बेटा कलीम और एक बेटी आलिया मनफी ख़यालात के किरदार हैं, लिहाजा उन दोनों की शख्सियत पर नसूह के समझाने बुझाने का कोई असर नहीं पड़ता और दोनों बहुत ही सख्त रद्द-अमल का इजहार भी करता है। और उसके बरक्स नसूह का दूसरा बेटा सलीम और लड़की हमीदा व सालहा फ़ितरतन नेक ख़यालात के हैं, ठीक है। इसलिए उन तीनों पर नसूह की नसीहत का ख़तर ख़ातिर ख़वाह असर होता है। नज़रियों की के इसी इख्तलाफ में नसूह जो है, नसूह ने अपने तौर पर इस्लाह की पूरी कोशिश की है, ठीक है। जो आप लोगों का ये जो आप लोगों के चैप्टर, आप लोगों के पूरे बुक में जो चैप्टर है fahmidahaurmanjhlibetihamida, उसमें जो मरकज़ी किरदार है वो नसूह है और नसूह की बेटी रहती है, दो बेटियां रहती है, एक आलिया रहती है और एक हमीदा रहती है, ठीक है। और उसके दो बेटे भी रहते हैं, एक कलीम और एक सलीम। लेकिन कलीम जो होता है और आलिया होती है, ये दोनों नसूह का बात नहीं मानते हैं, ये थोड़ा झगड़ा हो, मतलब जो बोलते हमेशा झगड़ा करने लगते हैं, ठीक है, किसी भी बात पर ये बात को नहीं मानने वाले होते हैं। और ये जो हमीदा है जो नेक ख़यालात की होती है, ठीक है, जो कि अपने वालिद, अपने पिता नसूह का बात मानती है, ठीक है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को इतना लंबा चौड़ा लिखा गया है। शामिल निसाब इक़्तिबास में नसूह की बीवी फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा की आपसी आपसी गुफ्तगू का खुलासा किया गया है, जिसमें दीनी तालीम व अमूमी तालीम और तरबियत को गुफ्तगू का मौजू बनाया गया है। जो आप लोगों के बुक में है fahmidahaurmanjhlibetihamida नाम का चैप्टर, उसमें नसूह की बीवी है जो जिसका नाम है फहमीदा और बेटी जो है मंझली बेटी हमीदा, उसके आपसी कन्वर्सेशन का खुलासा किया गया है और उसमें तालीमी और तालीम और तरबियत की गुफ्तगू यानी कन्वर्सेशन किया गया है, ठीक है। इस गुफ्तगू का मकसद बच्चों की ज़िंदगी की अबूरी दौर में उसकी ज़हनी इस्लाह करना है। दौरान गुफ्तगू बहुत से पहलू ऐसे भी आते हैं जिनसे बालवास्ता तौर पर बच्चों की दीनी तालीम के तरफ राग़िब करना मकसूद होता है। ज़ेर नज़र इक़्तिबास में खालिस इस्लाही नुक़्ता नज़र पोशीदा है। Nazir Ahmad के नावलों की एक अहम ख़ुसूसियत यह रही है कि उनके ज़्यादातर नावलों में इस्लाही रुझानात के को पेश नज़र रखा गया है, जिसका जिसका पस मंज़र, ठीक है, जिसका पस मंज़र इस कदर है कि Nazir Ahmad के ज़माने तक उर्दू नावल को फ़न की हैसियत से हासिल नहीं होती थी। इसलिए।
आगे देखिए, इसलिए उन्होंने अपने बच्चों, एक मिनट, इसलिए उन्होंने अपने बच्चों की अखलाक़ी तालीम के लिए अखलाक़ियात और तालीम और तरबियत से मुताल्लिक़ चंद फ़र्ज़ी कहानियाँ लिखी, जो आगे चलकर उर्दू नावल के लिए मैदान तैयार करने के वास्ते बहुत ही मुफीद और कारआमद साबित हुए। चुनांचा शामिल निसाब इक़्तिबास में फ़हमीदा और उसकी बेटी हमीदा की गुफ्तगू इस्लाही नुक्ता नज़र की एक कड़ी है, जिसके में दरअसल वसी पैमाने पर इस्लाह मुआशरा का मकसद पोशीदा है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। चलिए यहाँ पर देखिए सवाल है चार नंबर कि दर्ज ज़ैल अल्फाज से जुमले बनाएं। यहाँ पर लफ्ज़ों को दिया गया है कुछ, और इन लफ्ज़ों को आप लोगों का क्या करना है, सिर्फ सेंटेंस में चेंज कर देना है, जुमले बना देना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर जुमले भी बना दिया है। पहला है नूई, नूई के मानी किस्म के होते हैं। ठीक है, किस्म रुबाई की, रुबाई नज़्म की एक किस्म है। तो यहाँ पर क्या कर दिया है, सिर्फ जुमले सेंटेंस बना दिया गया है। ज़िद, अरूज की ज़िद ज़वाल है। बुखार, बुखार की दवा खा लो। ज़ाब्ता, इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। लफ्ज़, ज़ुबान की पहली इकाई लफ्ज़ है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर अदब है, अदब अदब सीखना चाहिए। ठीक है, तो ये जितने भी लफ्ज़ आप लोगों के हैं, ये ये जो लफ्ज़ हैं इसका क्या बना दिया गया है, यहाँ पर सेंटेंस बना दिया गया है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर।
तो ये था आप लोगों का चैप्टर नंबर 12 का ऑल क्वेश्चन आंसर, जिसको आप लोग एक एक कर कर देख लिए और समझ भी गए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।